Flat Hemming Stitch. उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप एक Flat Hemming Stitch को सिल पाएँगे। आइए हम देखें कि कैसे एक Flat Hemming Stitch सिल सकते हैं। कदम एक। हेमिंग हमेशा एक हेम के ऊपर किया जाता है, इसलिए पहले आप कपड़े के किनारों को मोड़िए ताकि इस पे Flat Hemming Stitch कर पाएँ। कदम दो। दाएँ से बाएँ की तरफ सिलाई करते हुए धागे को पहले एक गांठ के साथ मुड़े हुए कपड़े के अंदर की सतह पे सुरक्षित कीजिए। सुई को फोल्ड यानी कपड़े के मुड़े हुए भाग में से निकालकर सपाट जगह में घुसाइए, लगभग एक से दो मिलीमीटर की दूरी पर। सिर्फ दो या तीन धागे उठा लीजिए। कदम तीन। फिर सुई को दोबारा कपड़े के मुड़े हुए भाग के अंदर डालिए, एक या दो मिलीमीटर की दूरी पर आगे की तरफ और सुई को खींचिए ताकि पहली Flat Hemming Stitch बने। हेम के आगे ऐसे ही काम कीजिए, यह मन में रखते हुए कि सिलाई ज़्यादा खिंचनी नहीं चाहिए, नहीं तो कपड़ा सही तरफ से खिंचा हुआ दिखेगा। कदम चार। जब आप हेम के आखिर में आ जाएँगे, सुई को आखिरी स्टिच के लूप के अंदर से खींचते हुए सिलाई को ख़त्म कीजिए और गांठ को सख्त कीजिए। यह दो बार कीजिए ताकि सिलाई बिल्कुल बैठी रहे। तो यह रहा Flat Hemming Stitch. Flat Hemming Stitch की सीधी तरफ ऐसी दिखती है और Flat Hemming Stitch की उल्टी तरफ ऐसे दिखती है।
इसके साथ हम इस पाठ के अंत में आ चुके हैं। जाने से पहले आइए हम दोबारा देखें कि हमने यहाँ क्या सीखा है। Flat Hemming Stitch को कैसे करना है हमने यह सीखा। आइए हम इसके मूल कदम को दोबारा देखें। कदम एक, कपड़े के किनारों को मोड़िए क्योंकि हेमिंग हमेशा हेम के ऊपर की जाती है। कदम दो, दाएँ से बाएँ की तरफ़ सिलाई करते हुए धागे को गांठ के साथ मोड़ के अंदर सुरक्षित कीजिए। मोड़ में से सुई को निकालिए और उसे एक सपाट जगह के अंदर डालिए, लगभग एक से दो मिलीमीटर आगे, सिर्फ़ दो या तीन धागे लेते हुए। कदम तीन, फिर सुई को वापस मुड़ी हुई किनारों के अंदर डालिए, एक या दो मिलीमीटर से ज़्यादा आगे नहीं, और फिर सुई को खींचिए ताकि आपकी Flat Hemming Stitch बन जाए। कदम चार, इस हेम के होने के बाद फिर दो गांठ के साथ सिलाई को ख़त्म कीजिए। उम्मीद है कि अब आप Flat Hemming Stitch करने में कामयाब होंगे। अगले पार्ट को लीजिए ताकि आप सीखें कि वर्टिकल Hemming Stitch को कैसे सिलें।